Hello friends, first of all welcome to my channel Jharkhand lab. तो फ्रेंड्स, अभी भी जस्ट Cbse की तरफ से कि बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। जो भी बच्चे यहाँ पे कक्षा दसवीं और बारहवीं का बोर्ड देने वाला है दो हज़ार इक्कीस में, उनके लिए काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ निकल करके आ रही है फ्रेंड्स कि आप लोग जो है, जो भी विद्यार्थी अपने स्कूल कॉलेज नहीं जा सकते कोविड की वजह से, वो जो है घर बैठे अपना Admit Card डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, ऑनलाइन ऑनलाइन आप लोग अपना Admit Card डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे Cbse ने बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन लगा रखे हैं, बहुत सारी पाबंदियाँ उसने लगा रखी हैं। अगर आप उसको फॉलो करते हैं तभी आप अपना Admit Card डाउनलोड कर पाएंगे। लेकिन उसमें भी Admit Card डाउनलोड डाउनलोड अगर आप लोग कर लेते हैं तो लेकिन उसमें भी डाउनलोड करने के बाद आप बहुत सारे प्रोसेस करना है फ्रेंड्स। तो, तो इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि आप लोग अपना Admit Card कैसे डाउनलोड कर, कर सकते हैं, Cbse ने क्या क्या रेस्ट्रिक्शन लगा लगा रखे हैं, उसके क्या क्या रूल्स एंड रेगुलेशन है इसको डाउनलोड करने को लेकर के। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को please SUBSCRIBE कर लेना, वीडियो अच्छी लगी जरूर से वीडियो को लाइक करना और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ताकि उनको भी ये न्यूज़ पता चल जाए, ठीक है। तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, विद्यार्थी घर बैठे डाउनलोड कर सक, सकेंगे Admit Card. जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है कि विद्यार्थी जो है घर बैठे अपना Admit Card डाउनलोड कर सकते हैं। कोरोना काल में दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा में को संक्रमण से बचाने के लिए Cbse घर बैठे प्रवेश पत्र डाउनलोड करने की सुविधा देगा। जी हाँ फ्रेंड्स, कोरोना काल में कोरोना से बचने के लिए कक्षा दसवीं और बारहवीं के जो भी विद्यार्थी, जो भी बोर्ड देने वाले विद्यार्थी जो हैं इस बार, वो अपना अपना प्रवेश पत्र यानी कि Admit Card वो घर बैठे डाउनलोड कर सकेंगे। प्रवेश पत्र डाउनलोड करने की सुविधा देगा, यानी कि प्रवेश पत्र आपको डाउनलोड करने की पूरी पूरी यहाँ पे सुविधा मिलेगी। इसके लिए बोर्ड डिजिटल प्रवेश पत्र जारी करेगा। जी हाँ फ्रेंड्स, इसके लिए जो आपका Admit Card जो है वो डिजिटली रहेगा, यानी कि डिजिटल प्रवेश पत्र यानी डिजिटल Admit Card रहेगा। मान्यता प्राप्त स्कूल के लॉगिन पर सुविधा प्रवेश पत्र भेजा जाएगा। मतलब मान्यता प्राप्त जो भी Cbse से जिसका मान्यता प्राप्त है उनके जो लॉगिन है वहाँ पर सीधा Admit Card उनको भेज दिया जाएगा। इसके बाद स्कूल छात्रों को डिजिटली प्रवेश पत्र भेजेंगे। मतलब इसके बाद जो है जब लॉगिन को भेज दिया जाएगा, यानी कि डिजिटली आपको आपके स्कूल वालों को मतलब भेज दिया जाएगा, उसके बाद जो है आप लोगों को दिया जाएगा इसको। इसके बाद स्कूल को डिजिटली प्रवेश पत्र भेजा जाएगा, मतलब स्कूल को भी डिजिटली प्रवेश पत्र, आपका जो प्रवेश पत्र है उसको स्कूल को भी भेज दिया जाएगा एक बार। Cbse के क्षेत्रीय समन्वयक डॉक्टर मनोहर लाल ने बताया कि छात्रों के लिए दोनों तरफ से विकल्प मौजूद हैं, यानी कि Cbse के जो समन्वयक हैं डॉक्टर मनोहर लाल, उन्होंने बताया कि Cbse के जो भी छात्र छात्राएं यहाँ पर हैं उनके लिए दो यहाँ पर ऑप्शंस उपलब्ध हैं। पहला, स्कूल द्वारा अलग अलग समय में अलग अलग तिथि छात्रों को प्रवेश पत्र के लिए बुलाया जाएगा, यानी कि जो है आपके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन कि आप लोग अपने स्कूल कॉलेज जा करके अपने Admit Card को वहाँ से ले लो, लेकिन उसके लिए अलग टाइम अलग डेट सारे चीज़ अलग अलग रहेंगे फ्रेंड्स, और स्टूडेंट्स थोड़े कम जाएंगे। और एक और ऑप्शन है कि फ्रेंड्स यहाँ पे जो छात्र छात्रा नहीं आना चाहते, मतलब जो भी छात्र छात्रा स्कूल नहीं आना चाहते हैं वह वेबसाइट से प्रवेश पत्र डाउनलोड कर पाएंगे और वह जो है वेबसाइट से यानी कि Cbse की ऑफिशियल वेबसाइट से अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर पाएंगे। इस बार छात्रों को प्रवेश पत्र पर हस्ताक्षर करवाने के लिए स्कूल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मतलब जो भी आपके स्कूल में हस्ताक्षर होता था, प्रिंसिपल का मुहर लगता था स्कूल का, वो जो है आपको कराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
स्कूल द्वारा यूज़र आईडी और पासवर्ड की के माध्यम से प्रवेश पत्र डाउनलोड किया जाएगा। मतलब स्कूल के जो भी यूज़र आईडी और पासवर्ड है उसके द्वारा ही आप अपना Admit Card डाउनलोड कर पाएंगे। Cbse 10वीं और 12वीं बोर्ड परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र लेने में इस बार बदलाव किया है। मतलब Cbse जो है अपना 10वीं और 12वीं का जो भी बोर्ड उनको लेना है उसके प्रवेश पत्र में डाउनलोड करने में बदलाव किया गया है। उसमें कुछ कुछ गाइड आपके जो भी रूल्स पहले थे उसको चेंज किया है Cbse ने। इस बार प्रवेश पत्र के प्राचार्य डिजिटल डिजिटल हस्ताक्षर के साथ मिलेगा। मतलब जो भी है इस पर आप जैसे अगर डाउनलोड करते हो अपने Admit Card cbse को ऑफिशियल वेबसाइट पर यूज़र स्कूल के यूज़र आईडी और पासवर्ड से, तो आपको जो है प्रिंसिपल का यानी कि आपके स्कूल के प्रिंसिपल का डिजिटली सिग्नेचर वहाँ पे पहले से रहेगा, ठीक है। इसके बाद छात्र छात्रा और अभिभावक का भी हस्ताक्षर प्रवेश पत्र करना होगा। मतलब इसके बाद जब आप डाउनलोड कर लोगे उसके बाद आपको जो है अपने पेरेंट्स का और आप खुद का सिग्नेचर वहाँ पे करोगे। बोर्ड की माने तो प्रवेश पत्र पर अभिभावक का हस्ताक्षर अनिवार्य कर दिया है। मतलब अगर बोर्ड की माने तो, अगर Cbse board की माने तो आप लोग के प्रवेश पत्र में आपके गार्जियन यानी कि पेरेंट्स का सिग्नेचर अनिवार्य यानी कि होना ही चाहिए वो चीज़। आपके पेरेंट्स अगर सिग्नेचर नहीं रहेगा तो आपको एग्ज़ाम में नहीं बैठने दिया जाएगा। अगर आप पहले से अगर सिग्नेचर करवा रखे हो तो अच्छी बात है, ठीक है। सिग्नेचर करवा के जाना, अपना सिग्नेचर करवा लेना और ये भी देख लेना कि आपके इस Admit Card में आपके प्रिंसिपल का डिजिटली साइन है या फिर नहीं। अगर नहीं है तो आप लोग स्कूल कॉलेज चले जाना, वहाँ पर नॉन ऑफिशियली यानी जाके अपना सिग्नेचर करवा लेना, मुहर लगवा लेना, देन वो वैलिड आपका Admit Card होगा, अदरवाइज नहीं होगा, ठीक है। कोरोना संक्रमण के बचाव के की भी जानकारी दी जाएगी, यानी कोरोना संक्रमण से आपको कैसे बचना है एग्जामिनेशन के टाइम हॉल में, इसका कैसे अपने एग्जामिनेशन हॉल में कैसे इसका पालन करना है, क्या क्या आपको लेकर के जाना होगा, सारी गाइडलाइंस आपको आपके प्रवेश पत्र यानी कि Admit Card में दिया होगा, ठीक है। प्रवेश पत्र पर कोरोना संक्रमण से बचाव की जानकारी दी जाएगी, यानी प्रवेश पत्र पर, पर आपको जो है कोरोना से बचाव की जानकारी दी जाएगी। परीक्षा केंद्र पर कोरोना से बचाव के लिए क्या क्या सावधानी रखनी रखनी है, मतलब परीक्षा केंद्र पर जो है आपको कोरोना से बचने के लिए क्या क्या यहाँ पे आपको रखनी है, जो भी आपको गाइडलाइंस हैं वो दिए जाएंगे, ठीक है। आपको कैसे बचना है, क्या क्या सावधानी रखनी है, सारी जानकारी वहाँ पे दी जाएगी, इसकी जानकारी रहेगी, ठीक है। केंद्र पर पहुँचने का समय, केंद्र पर यानी कि परीक्षा हॉल में आप एग्जामिनेशन हॉल में पहुँचने का समय, परीक्षा हॉल में जाने का समय, परीक्षा हॉल में जाने का समय यानी कि क्लासरूम में जाने का समय, प्रवेश पत्र मिलने का समय, मतलब आपको जो है वहाँ पर सॉरी प्रश्न मिलने का समय यानी प्रश्न पत्र मिलने का समय, ठीक है, अंकित रहेगा, यानी कि प्रश्न आपको कब मिलेगा, एग्जामिनेशन हॉल में कब जाना है, क्लास में कब एंटर करना है, सारे का वहाँ टाइमिंग दिया रहेगा और उसी को फॉलो करते हुए आप अपने एग्जामिनेशन हॉल में जाएंगे, क्लासरूम में जाएंगे और अपना जो भी प्रश्न है यानी कि क्वेश्चन पेपर आपको मिलेगा, ठीक है। साथ में मास्क और सैनिटाइज़र आदि की जानकारी रहेगी और साथ में जो है मास्क और सैनिटाइज़र की भी जानकारी रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो Cbse ने इस पर बहुत ही अच्छी जो भी यहाँ पर से बच्चों को बचाने के लिए यानी कोरोना संक्रमण से बचाने के लिए काफ़ी अच्छी यहाँ पे उसने रिलीज़ कर दी है।
कि आप अपना Admit Card घर बैठे डाउनलोड कर पाएंगे और उसमें जो है डिजिटली साइन एंड मोहर रहेगा आपके स्कूल कॉलेज का। और आपको अपना Admit Card डाउनलोड करने के लिए स्कूल का यूज़र आईडी और पासवर्ड ज़रूरी होगा, ठीक है। और उसमें आपको अपना पेरेंट्स का सिग्नेचर मस्ट होगा और आपका भी सिग्नेचर मस्ट होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। और प्रिंसिपल का भी सिग्नेचर मस्ट होगा। अगर डिजिटली साइन नहीं है तो आप लोग ऑफिशियली यानी कि ऑफलाइन जा कर के अपने स्कूल कॉलेज में जा कर के साइन करवा लेना, ठीक है।